नमस्कार। NEWS20BIHARKIAWAZ में आपका स्वागत है। हम हाजिर हैं आपके सामने अभी तक की कुछ प्रमुख खबरों के साथ। इस वक्त की सबसे बड़ी खबर बिहार के Samastipur जिला से आ रही है, जहां उजियारपुर थाना अंतर्गत चांद चौर पूर्वी पंचायत के रामनगर वार्ड संख्या चार स्थित एक कमरे में से शनिवार 30 अप्रैल 2022 की दोपहर विवाहिता का संदिग्ध अवस्था में शव मिलने के बाद इलाके में सनसनी फैल गई। देखते ही देखते सैकड़ों लोगों की भीड़ मृतका के दरवाजे पर उमड़ पड़ी। इसी बीच किसी ने इस घटना की जानकारी स्थानीय उजियारपुर पुलिस को दिया। सूचना पर पहुंचे उजियारपुर थाना के सहायक पुलिस अवर निरीक्षक प्रहलाद प्रसाद तथा पंकज कुमार सिंह घटना की छानबीन में जुट गए हैं। विवाहिता की मौत कैसे हुई इसकी स्पष्ट जानकारी घटनास्थल पर उपस्थित कोई भी व्यक्ति देने को तैयार नहीं था। घटनास्थल पर जितने भी स्थानीय लोग खड़े थे उतनी ही मौत का कारण भी बता रहे थे। किसी का कहना था कि महिला के पेट में तेज दर्द उठा और वह मर गई। कुछ का कहना था कि महिला के सीने में तेज दर्द उठा और वह मर गई, तो किसी का कहना था कि महिला के सिर में तेज दर्द उठा और वह मर गई। अगर कुछ देर के लिए लोगों के इन बातों को सच मान भी लिया जाए तो मृतका के गले पर रस्सी का निशान कहां से आया? वह निशान भी ओसिप में बना हुआ है। अगर फोरेंसिक एक्सपर्ट की माने तो इस तरह का निशान किसी के गले पर उस वक्त बनता है जब किसी की गला दबाकर हत्या की जाती है। लेकिन यहाँ के कुछ जनप्रतिनिधि इस मामले को लड़की के मायके वालों के दिलों में अलग-अलग तरह का डर बनाकर इस मामले को पूरी तरह सलटा दिए हैं। आपको बता दें कि चांद चौर पूर्वी पंचायत का यह पहला ऐसा मामला नहीं है जिसे इस तरह दबाया गया है। इससे पूर्व भी इसी पंचायत की एक महिला को पंचायत के ही कुछ आपराधिक प्रवृत्ति के लोगों ने, जिन्हें पंचायत के ही एक जनप्रतिनिधि का संरक्षण भी प्राप्त था, उसने सबसे पहले उस महिला को कर्ज के रूप में कुछ पैसा दिया, फिर उसी पैसे की आड़ में ब्याज ना लेकर उसका यौन शोषण किया। जब कुछ दिनों बाद महिला ने अपने साथ हो रही इस ज्यादती का विरोध करना चाहा तो पास के ही चौड़ में बुलाकर उसकी हत्या कर दी गई। वो तो इस मामले में एसडीपीओ दलसिंहसराय दिनेश कुमार पांडे की ईमानदार छवि व देशभक्ति काम आई, जिसके कारण देर से ही सही लेकिन इस घटना में शामिल सभी अभियुक्तों को जेल भेज दिया गया। मगर इस घटना में भी उस जनप्रतिनिधि के खिलाफ कोई साक्ष्य शायद एसडीपीओ दलसिंहसराय को नहीं मिल पाया, वरना वह जनप्रतिनिधि भी आज जेल में होता। इसी गांव में कुछ महीनों पहले एक लड़की के चक्कर में एक जनप्रतिनिधि के गुंडे ने एक युवक को गोली मार दी थी और उसका इलाज भी उसी जनप्रतिनिधि ने ऐसी जगह पर करवाया कि अगर गोली लगे युवक की।
संयोगवश अगर मौत हो जाती तो उसके परिजनों को उसकी लाश तक नहीं मिलती। उस मामले को भी उस जनप्रतिनिधि ने पैसे की बदौलत दबा दिया और अभी के इस ताज़ा मामले में भी वही किया गया। हत्या जैसे इस संगीन मामले को भी कुछ स्थानीय जनप्रतिनिधि दबा चुके हैं। महिला की मौत के बाद उसके दरवाजे पर जुटी लोगों की भीड़ व महिलाओं के बीच हो रही कानाफूसी इस मौत की घटना को हत्या बताने के लिए काफी है। जिस तरह स्थानीय जनप्रतिनिधि इस घटना को स्वाभाविक मौत बताने में जुटे हैं, वे दुनिया को केवल बेवकूफ समझ रहे हैं, क्योंकि अगर महिला की स्वाभाविक मौत होती तो उसके गले पर रस्सी का निशान नहीं मिलता और मृतका के सास के कथनानुसार महिला के आधे शरीर पर से कपड़ा हटा हुआ नहीं रहता। मृतका के सास का यह भी कहना है कि वे और उनकी बहू दोनों सारा दिन गेहूं कटनी का काम खत्म करके दोपहर बाद घर आ गई थी, जहां उन दोनों ने साथ में मिलकर खाना खाया और वह अपने खेत में काम करने चली गई। कुछ देर बाद उनकी पोती उन्हें बुलाने खेत पर गई और बोली कि मम्मी बिछावन से उठ नहीं रही है। जब वे घर पहुंची तो उनकी बहू बिछावन पर लेटी हुई थी और शरीर के आधे भाग से कपड़ा हटा हुआ था, जिसे उन्होंने सही कर दिया, लेकिन उसकी मौत कैसे हुई उसे भी नहीं पता है। जबकि शादी के वर्षों बाद अभी तक उन दोनों के बीच कभी कहा सुनी भी नहीं हुई है। वहीं घटनास्थल पर मौजूद स्थानीय जनप्रतिनिधि जिस तरह से पत्रकारों को खबर कवरेज करने से रोक रहे थे, उससे इतना तो स्पष्ट है कि यह मामला कहीं न कहीं संदिग्ध है, जो कि अगर शव का पोस्टमार्टम कराया जाता तो सारी बातें सामने आ सकती थीं। हालांकि मृतका के मायके वालों ने स्थानीय पुलिस को दिए अपने बयान में इसे स्वाभाविक मौत बताया है, जबकि पत्रकारों को दिए गए बयान में मृतका की मां ने हत्या बताया था। फिर स्थानीय जनप्रतिनिधियों से बातचीत करने के बाद मृतका के परिजन अपने बयान से क्यों पलट गए, यह सोचने वाली बात है। अगर बीते दिनों में इस गांव में हुई घटनाओं का जिक्र किया जाए तो यह गांव उजियारपुर थाना क्षेत्र का सबसे सेंसिटिव गांव की श्रेणी में आ जाएगा, जहां घटना तो होती है लेकिन पैसे व पैरवी के बलबूते गरीबों के आवाज को दबा दिया जाता है। काश इस घटना की जानकारी अगर दलसिंह सराय एसडीपीओ दिनेश कुमार पांडे को हो जाती तो एक बार फिर इंसाफ की आवाज बुलंद हो जाती। अभी तक के लिए बस इतना ही। कुछ देर बाद हम फिर हाजिर होते हैं कुछ अन्य खबरों के साथ। तब तक बने रहिए NEWS20BIHARKIAWAZ के साथ। नमस्कार।
पुलिस उलिस को पता न चले।
हाँ।
हम्म हम्म।
ना आँख निकलेगा आँख निकली जीभ निकली बाकी दांत में दांत ना बैठी। बोलो का बोलो का चारों का
क्या देखे क्या मामला है ये?
हमको मामला लग रहा है कि उसको कफा गला लगा के फांसी लगा के मारा गया है। वो अपने से नहीं मरी है। हमको नहीं लग रहा।
गर्दन में तो निशान है।
निशान है बाकी ज़ोर से ऐंठ के मारा गया। हम तो साथ सीधे बोलेंगे उसको मारा गया मेरी बेटी को। नहीं नहीं मेरा बेटी को मारा गया अपने से मारेंगे तो सीधा फांसी रहेगा। टेढ़ा नहीं रहेगा मेरी बेटी का फांसी टेढ़ा है मेरी बेटी के फांसी। रस्सी से मारा गया। हमको सुनने में आया कि सीधे भागे।
पर और कहीं निशान है देह में और कहीं निशान है।
यहाँ यहाँ पे से यहाँ आया हुआ हाँ देख ले जाते। यहाँ से यहाँ पे निशान हुआ पहले।
जी।
ये निशान से नहीं हुआ ठीक तो यहाँ से निशान टेढ़ा आया हुआ है सीधा निशान नहीं गया हुआ है।
शरीर में और कहीं छोड़ल और का निशान भी है इस तरह का।
नहीं है नहीं है नहीं है नहीं है। दांत पे दांत खाली बैठा हुआ है उसका बस। मेरी लड़की के दांत पे दांत बैठा हुआ है।
आपकी बेटी हुई कहाँ घर हुआ आपका?
मेरी बेटी हुई हुई। मेरी बेटी हम लोग जंदाहा रहते हैं नोदीपुर रखला रहते हैं।
प्रशासन से क्या मांग कर रहे हैं आप?
मेरा मान करेंगे अभी नहीं। पहले जानकारी देख लूँ मैं क्या हो रहा है नहीं हो रहा उसके बाद मैं मान करूँगी।
घर आए तो क्या देखे आप? घर आए तो क्या देखे? कहाँ मिली?
हमे तऽ एलियै तऽ सुतल रहै।
इसी बिछौना पर।
हँ एजने रहै सुतल उघारे रहै तऽ बादमे अथी आर तेल उल लगेलियै आर कनिया हे कनिया हे हार्टके ने बेमारियो रहै।
हाँ।
आ तखन कहलकै पेटमे दर्द होइ हबे देह थरथराइ रहै तऽ दवा उवा कऽ रखलियै कहलियै कनिया हे जइअ खेत कहलकै हँ जा।
हाँ।
अहाँ खेतमे रहियै।
खेत से आए तो फिर?
तऽ खेतसँ एलियै ने तऽ वएह देखलियै ने तऽ गेलै ननकिरबी कहै लए से गे मम्मा कहलियै गे मम्मी की करै हौ तऽ मम्मी हे सुतल। मम्मी सुतल हौ तऽ एलियै तऽ देखलियै सुतल। तऽ कहलियै कनिया हे कनिया हे तऽ से नहि भेलै।
हम्म। कौन ही लगते हैं आपके?
पुतहु है हमर सास हकियै।
बेटा कहाँ रहता है आपका?
बेटा बाहर है।
कितना दिन से?
कहाँ एखनी महीनो नहि लगलै हन। एक तारीखके गेबे केलै हन।
क्या लगता है क्या हुआ इनको? क्या लगता है?
तऽ कहलियै हम सास भेलियै।
मतलब क्या आपको क्या लगता है कैसे ये घटना घटी?
ई घटना होलै से तबको कोइ पता ही नहीं है। हमरा से न झगड़ा है न लड़ाई है भाई। टोला टप्पर में पूछ लियौ न हम लड़े झगड़े वाला है न ई लड़े झगड़े वाला रहे। न हमरा पुतहु से झगड़ा भेलै हन न पुतहु हमरा से झगड़ा केलकै हन न हम किछु ओकरा कहलियै।
किसी और व्यक्ति से झगड़ा हुआ था इनको?
आर केकरो से नहि भेलै हन कहाँ केकरो से भेलै हन।